भाजपा से बगावत करके वैशाली नगर विधानसभा क्षेत्र के निर्दलीय प्रत्याशी जयप्रकाश यादव चुनावी मैदान में किस्मत आजमा रहे हैं, परंतु उनके गदा चौक स्थित मुख्य चुनाव प्रचार कार्यालय में अज्ञात लोगों ने हमला कर कार्यकर्ताओं से मारपीट की और पोस्टर बैनर पर ब्लेड चलाकर फाड़ दिया। इसकी शिकायत जयप्रकाश यादव ने सुपेला थाने में दर्ज कराई है।
सुपेला थाना में मैं इसलिए आया हूँ क्योंकि कल मेरे चुनाव कार्यालय के फ्लैक्स को फाड़ा गया है और नुकसान पहुँचाया गया है। मेरे चेहरे को ब्लेड चलाकर फाड़ा गया है, तो जिसके कारण से हम सभी दुखी हैं और हमने आज अपराध पंजीबद्ध करने के लिए सुपेला थाना में विधिवत शिकायत की है और हम मांग करते हैं कि जो इसमें दोषी है और जो लोग इसके पीछे हैं उन पर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए और उन्हें इस निर्वाचन की प्रक्रिया से उनको निरस्त किया जाना चाहिए, जो कि चुनाव आयोग के आचार संहिता के अंतर्गत आता है। विगत दिनों मेरा एक कार्यकर्ता जब मेरे चुनाव प्रचार से घर लौट रहा था तो उसे रोककर पूछा गया कि आप कहाँ से आ रहे हैं और किसके साथ आ रहे हैं। जब उसने मेरा नाम बताया, उसके साथ मारपीट की गई, बुरी तरह से उसको मारा गया और उसे ये कहा गया कि बीजेपी प्रत्याशी के पक्ष में तुमको प्रचार करना है, काम करना है, जयप्रकाश यादव के पक्ष में नहीं करना है। तो ये सारी चीज़ें ये बताती हैं कि अगर ऐसे लोग धोखे से भी, वैसे तो चुन के आने वाले नहीं, अगर धोखे और गलती से भी ऐसे लोग अगर सत्ता में आ जाएंगे तो इस शहर की क्या दुर्दशा होगी, इसकी कल्पना करके ही रूह कांप जाती है। जनाधार से घबराए हुए हैं और इनको ये समझ में आ चुका है कि इनकी बुरी तरह से हार हो रही है और मुझे कार्यकर्ताओं का भी समर्थन मिल रहा है और जनता का भी समर्थन मिल रहा है। ये सारी चीज़ें उसी का नतीजा है कि ये डर गए हैं और अभी सत्रह तारीख को जो मतदान होगा उसमें इन सब बातों का उत्तर जनता देगी, क्योंकि जनता समझ रही है कि सही कौन है और गलत कौन है। मैं बिना किसी के नाम लिए इतना ही कहना चाहता हूं कि वैशाली नगर विधानसभा की जागरूक जनता, जिम्मेदार जनता बखूबी समझ रही है कि इसके पीछे लोग कौन हैं।